ग्रहन अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल। ग्रहन ग्रहन अपनी चाल और सितारे बताते हैं अगर की सिकारण वस पूरुदिशा की यातरा करना बहुत जादा आवश्यकों तो दरपन में अपना चेहरा देख करके यात्रा आरंब कर सकते हैं राहुकाल जो की सुबह साड़े साथ बजे से शुरू हो करके नो बजे तक रहेगा राहुकाल के दोरान कोई भी शुबिया मंगलिक का रिक्रम आपको संपन्न नहीं करना चाहिए हलाकि राहुकाल का निर्णय आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अत्वा केलेंडर के अनुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई छेत्रों में माना जाता है और कई छेत्रों में नहीं भी माना जाता है देनिक ग्रह गोचर के दिए हम बात करें तो ग्रहो के राजा सूरी देव जो की व्रशब राशी में, वहीं चंद्रमा कुम्ब राशी में, मंगल ग्रह मीन राशी में, बुद्ध ग्रह व्रशब राशी में, देव गुरु व्रहसपती जो की मीन राशी में, शुक्र ग्रह म इस देनिक ग्रह गोचर के अनुसार वरशब करक कन्या वरश्चिक मकर एवं मीन ये छे राशियां सबसे अधिक भागिशाली रहने वाली है दिन इनके लिए लाप प्रसिद्ध होगा धनलाप के सांसाथ कारिक्षित्र में उन्नाती और प्रगती के भी उत्तम अउसर इनको प्राप्त हो सकते हैं तो कुल मिला करके छे राशिवालों के लिए दिन सबसे खास साबित होगा उत्तम रोजगार के उसर भी इनको मिल सकते हैं नई नोकरी नई जम्मेदारी नया व्यापार नया पदप्राप्त करने का इनका उत्तम दिन रहेगा अब हम आपको मेश से ल सकारात्मक रविया के कारण कई प्रकार की उपलब्दी आपको प्राप्त हो सकती है समय का भैरुपूर सद उप्योग करे रिष्टेदारों तथा संबंदियों के साथ संबंद और अधिक मजबूत होंगे भविश्य शंबंदी महत्वपूर्ण योजनाय बनेगी प्रापर्टी या पैत्रिक संबंदी कोई कार्यदी रुकावट आ रहा है तो उसकी रुकावटे समाप्त हो जाएगी भाईयों तथा मित्रों से वेचारिक मधवेद उत्पन नहो सकते हैं इसलिए साउधान रहे संतान की किसी परेशानी में आपके सहयोग से उनकी समस्या का समाधान निकल जाएगा और उपाई के रूप में गाई को गुड़ खिलाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रशबरासी की राजनितिक तथा सामाजिक कारियों के परती आपका रुजान बढ़ेगा राजनितिक संपर्क आपके लिए कुछ शुप अउसर भी प्रदान करेंगे नए वाहन के खरीदने संबंदी योजना बनेगी यदि आपने उधार पैसा दिया हुआ है तो वापस मिलने से आर्थिक समस्या का समाधान आपको मिल जाएगा विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई के प्रती गंभी रहना चाहिए और उपाई के रूप में यदि आप छट के ऊपर पक्षियों को दाना डालेंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक पांच होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की आज आप रोज मर्रा की जिंदगी से हट करके दिन चर्या में कुछ नयापन लाने का प्रयास करेंगे इससे आपकी मानशिक व शारीरिक धकावट दूर हो जाएगी तथा एक नई उर्जा का प्रबाह अपने अंदर आप महसूस करेंगे अर्थिक व्यवस्थाओं संबंदित महतुपूर्ण नेने लेने के लिए दिन बहुत उत्तम है लेकिन कोई भी कार्य भाउपता वश बिल्कुल न करे बुद्धि मत्ता तथा चतुराई से आपको प्रत्यक कारी करना चाहिए और उपाय के रूप में गणेश जी को कोई भी मीठी वस्तु चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भगिशाली अंक नो होगा भगिशाली रंग आपका ओरेंज होगा अब हम बात करते हैं करकराशी की आज कुछ महत्यपूर्ण तथा उच्च पदासीन व्यक्तियों के साथ आपका समय व्यतित होगा इससे आपके मैं सम्मैन में व्रद्धी होगी तथा नई उपलब्धी आपको प्राप्त हो जाएगी इस समय व्यरोधी भी आपके व्यक्तित्व के समक्ष हतियार डाल देंगे कोई भी महत्यपूर्ण काम करने से पहले संबंदित योजनाओं पर दोबारा विचार अवश्य करे जरासी चूक आपके लिए परिशानी का कारण बन सकती है और उपाई के रूप में यदि आप अपने घर के मंदिर में सफेद फूल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक माच होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं सिंग रासी की घर के बदलाव अथवा नवीनी करण संबंदी योजनाई तयार होगी इन योजनाओं को कारी रूप देने में आपको अधिक समय व्यतित होगा आर्थिक स्थिती बहतर रखने के लिए बजट बना कर चलना आती अवाश्यक होगा किसी नए व्यक्ति से आपकी मुलाकात होगी नए आव्यापार नई नोकरी या नए काम की आप शुरुवात कर सकते हैं जो काम आप शुरू करेंगे वो आगी चल करके आपको अच्छा फाइडा देगा और उपाई के रूप में हनुमान जी के मंदिर में लाल फूल चडाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की कोड केज अस्वा प्रापर्टी से संबंधित रुके हुए काम आपके पक्ष में हो जाएंगे और फैसला आपके पक्ष में आएगा जैसे आपको बहुत मानसिक शांती प्राप्त होगी रिस्तेदारों के किसी विवात पूर्ण मामले में आपकी उपस्तिती निरनायक रहेगी आपकी बुद्धिमानी वा सूज बूज की तारीफ होगी किसी भी प्रकार की कागजी कारवाई करते समय बहुत अधिक सावधानी बढ़ते चोटी सी गलती से बहुत अधिक धन हानी हो सकती है बहतर होगा कि इन गतिविधियों को आज आप इस्तगिती कर दे अपनी योजनाओं को किसी के समक शेर न करे कोई इसका अनुचित फाइदा उठा सकता है उपाई के रूप में गाय को हरी सबजी आ हरी घांस खिलाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक जो की छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की आज कोई भी काम करने से पहले अपनी अंतरात्मा की आबाज को अवश्य सुने जैसे आपको अवश्य ही अच्छी सूजबू तथा सोच विचार की ख्रमता प्राप्त होगी घर में कोई शुप तथा मैंगलिक कारिक्रम संपन्न होने की योजना बनेगी तथा रिस्तेदारों की आबाजाही आपके घर में बने रहेगी आपकी लापरबाही की वज़े से किसी नजदी की रिस्तेदारों के साथ संबंद आपके खराब हो सकते हैं इसलिए बहुत अधिक चोकरना रहने की आउशकता है घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सलहा को नजर अंदास न करे उपाई के रूप में चावल का डान गरीब व्यक्ति को करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक तीन होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासी की धार्मिक संस्थाओं के साथ सेवा संबंदी कारियों में रूची लेना आपको मानसिक सुकुन देगा सांथी समाज में आपका मान सम्मान तथा रुतबा भी बढ़ने वाला है इस समय अपने लक्ष के प्रती आप पूर्ण रूप से एकागर्चित तथा गंभीर रहे सफलता आपका अवश्य ही प्राप्त होगी वाहन खरीदने की योजना यदि आप बना रहें तो कुछ समय के लिए इस्थगित आपको करना चाहिए और आर्थिक मामले अभी पूर्वहत रहेंगे अनावश्य खर्चों पर कटोती करें तथा धैर ये बना करके रखे और कर्ज यदि आप लेने जा रहे हैं तो उसको भी आपको कुछ दिनों के लिए रोक करके रखना चाहिए उपाय के रूप में यदि आप देवी जी को सिंदूर चणाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भाग्यशाली अंक साथ होगा भाग्यशाली रंग आपका नारंगी होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की आपको शारीरिक तथा मांसिक शुकून पाने के लिए धार्मिक और आध्यात्मिक गतिविदियों में कुछ समय व्यतीत करना होगा प्रापर्टिय अथा वाहन की खरित फरोक्त संबंदी योजना आप बना सकते हैं और घर का नव निर्मान या फिर सुधार करवाने के लिए भी आप खर्च कर सकते हैं घर में किसी व्यक्ति विशेश से आपका विचारिक मदभेद उत्पन हो सकता है ध्यान रखे साउधानी आपको बरतना चाहिए उपाई के रूप में भगवान विश्णुजी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आज किसी जर्वत मन मित्र की साहता आपको करनी पड़ेगी और ऐसा करने से आपको मानशिक शान्ती अनुभव होगी और पड़ाई के लिए जो बच्चे महनत कर रहे हैं उनको मनोवानशिक परिनाम की प्राप्ती होगी जिससे उनका होसला और आत्मेश्वास और अधिक बड़ेगा और उपाई के रूप में घर से निकलते समय इलाईची खाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक एक होगा भागिशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम्पराशी की इस समय ग्रह गोचर आपके मनोबल तथा आत्मेश्वास को बढ़ाएंगे सामाजिक रूप से मान सम्मान प्रतिष्ठा आपकी बढ़ेगी आपको उपलबधियां प्राप्त होगी सम्मितवा आदर्श बना करके रखना आती आवश्यक है आर्थिक रूप से कुछ परिशानिया उत्पन होने से चिंता रहेगी परन्तु यह तात्का लिखे इसलिए ज़्यादा परिशान होनी के आउशकता नहीं है कुछ समय बाद सब कुछ ठीक ठाक और सामन्य हो जाएगा कारोबार में आपको फाइदा होगा धनलाब होगा यदि आप लगन तथा एकाग रिचित और महनत से यदि काम करेंगे तो आगे चल करके नए कार्य से आपको अच्छा फाइदा होगा उपाई के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में यदि आप सिंदूर और लाल फूल तथा एक नारियल चड़ाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की दिन चरिया में कुछ परिवर्तन लाने के लिए अपनी रूची पूर्ण कारियों में आप समय बतीत करेंगे इससे आपको खुशियां प्राप्त होगी पारिवारिक महोल सकरात्मक रहेगा ससुराल पक्ष से खुशी भरा समाचार आपको मिल सकता है और उपाई के रूप में पीले चंदन का तिलक लगाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा तो मित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उपाई तथा भागिशाली अंक और भागिशाली रंग हमने आपको बताए है हमारे इस ज्यानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्स्क्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्स्क्राइब अभश्य कर लिजे आपको और आपके पूरे परिवार को सादर जैसी क्रश्न, सादर धन्यवाद